Very good morning, very good morning to all of you. Welcome, welcome. Good morning Deepali, good morning Preeti, welcome to the BYJU'S Exam Prep. सभी स्टूडेंट्स जिन्होंने कनेक्ट कर लिया है, please mark your attendance in the comment section, ताकि मैं ये देख सकूं कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स लाइव आ चुके हैं। सबसे पहले बता दो students, audio video all okay? Welcome Jasmine, welcome Priya, welcome Shirisha, welcome Moni. A very good morning students, very good morning. Welcome Deepali, Preeti, welcome. जल्दी से सभी जने कनेक्ट कर जाओ स्टूडेंट्स। टाइम हमारा फिक्स है, डेज फिक्स है, फिर भी टाइम क्यों लग जाता है आप लोगों को कनेक्ट करने में, right? Welcome Komal, welcome, all okay? चलिए very good, all okay. Welcome Jyoti, welcome. चलिए बाकी के स्टूडेंट्स जब तक आते हैं हम थोड़ा सा जनरल जो आप बात डिस्कस करनी है वो सारी चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन देके फिर हम आज के सेशन को अपना आगे बढ़ाते हैं। Welcome Shalu, welcome, keep connecting students fast. चलिए आज का स्टूडेंट्स आप लोग देख सकते हो टॉपिक रहेगा aromaticity, benzenoid and non benzenoid compounds. अगर आप लोगों ने इस बार वाला भी एग्जाम देखा होगा, CSIR NET का दिया है, इससे पहले जो सितंबर में हुआ है उसको देखा होगा, और लास्ट अगर आपने पाँच से दस साल के PYQs को किया होगा तो आपने ये चीज़ नोटिस की होगी कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में Aromaticity पे हर साल एवरी ईयर आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है, और एक सिंपल से कॉन्सेप्ट से हम क्वेश्चन को बहुत इजीली क्रैक कर सकते हैं। It means ये वो क्वेश्चन है जो हमें हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव में नंबर दिलाएगा, कभी भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। कॉन्सेप्ट एक ही है, उसको समझ लो, हंड्रेड परसेंट आप इसको कर सकोगे, ठीक है। Good morning Ritika, good morning Shashi, good morning Franklin, a very good morning to all of you. चलिए तो आज के इस टॉपिक को हम स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जितने हमारे यहाँ पे नए बच्चे ऐड हुए हैं, वाईटी पे भी कुछ नाम मैं नए देख सकती हूँ, तो उन सब के लिए एक इम्पॉर्टेंट अपडेट ये है कि वाईटी पे अब जो सीरीज स्टार्ट हुई है आपकी, क्योंकि एक एग्जाम अब खत्म हो चुका है, अब हम नेक्स्ट साइकिल के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी है हमने दिसंबर को फाइट करने के लिए। तो अब इस सीरीज का नाम आपका रहेगा आरंभ बैच 2023। तो यानी कि दिसंबर को टारगेट करते हुए हम सभी टॉपिक्स को वापस से कंसेप्चुअल वे में स्टडी करेंगे, उनके कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करेंगे और धीरे-धीरे उनके PYQs को भी कवर करते हुए जाएंगे। तो वापस से एक लास्ट टाइम आपने देखा होगा कि जब एग्जाम आने वाला था तो उससे काफ़ी समय पहले हमने सिर्फ PYQ, PYQ पे सारा जोर लगाया था, क्योंकि हम कॉन्सेप्ट करा चुके थे।
अब नेक्स्ट साइकिल आया है तो वापस से वही स्ट्रैटेजी अपनाएंगे, कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करेंगे एंड then PYQs को साथ में लेंगे, ठीक है। तो जितने भी नए यूजर्स हैं, जितने नए स्टूडेंट्स ऐड हुए हैं, उन लोगों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है कि आप लोग इन बैचेस को कंटिन्यूसली आप यहाँ पे जितने भी सेशंस हो रहे हैं उसको देखिए। BYJU'S Exam Prep की स्टूडेंट्स एप्लीकेशन को आप लोग सीधा इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप लोग अपने वहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो, जहाँ पे आपको LIVE Classes भी मिलेंगी, आपको बहुत सारे टॉपिक्स के पीडीएफ्स मिलेंगे, पीवाईक्यूज मिलेंगे, तो वो बेनिफिट सारे आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ले सकते हो, ठीक है। इसी तरह से एप्लीकेशन पे जो सीरीज रहेगी, इस वक्त हमारे पास तीन फंडामेंटल सीरीज को हमने चलाया है। फर्स्ट फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स के रहेंगे, वहां पे भी हम कॉन्सेप्ट्स कवर कराएंगे। सेकंड सक्सेस स्ट्रेटजी रहेगी कि भाई आप लोगों को क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है ताकि दिसंबर वाला जो एग्जाम है उसको हम किसी भी हालत में अपने हाथों से नहीं जाने दें, ठीक है। उस वक्त हमें एक अच्छी रैंक लानी लानी है। और थर्ड जो सीरीज रहेगी वो जो अब कम अभी जो एग्जाम आपका लास्ट हुआ है सेवेंथ को, उसका कंप्लीट सोल्यूशन हम डिस्कस करते रहेंगे। जिसने भी अभी तक चैनल को स्टूडेंट सब्सक्राइब नहीं किया है, सेशन को लाइक नहीं किया है, जल्दी से ये काम कर दो, ठीक है। वेलकम वेलकम। चलिए आज नीलोफर मैम की एक इम्पॉर्टेंट वर्कशॉप है जिसमें वो बताएंगी कि जॉब के साथ ऐसी क्या प्लानिंग होनी चाहिए, ऐसे क्या आपका रोड मैप होना चाहिए कि आप विद जॉब CSIR NET को क्वालिफाई कर सकते हैं। तो आप लोग आज शाम को आठ बजे ज़रूर कनेक्टेड रहना। नीलोफर मैम आपको एक गोल्डन टिप्स देंगी सारे के सारे, ठीक है। जो फाउंडेशन कोर्स की सीरीज स्टूडेंट्स हमारे यहाँ पे शुरू हुई है उसमें केमिकल साइंस का पोर्शन मेरे साथ लेखांशु मैम लेंगे। मीडियम हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में बैचेस हैं, तो आप में से अगर जिसने भी अभी तक एनरोल नहीं किया है, you can just call at nine six five double zero five two nine zero four, ठीक है। और आपको सारा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वहाँ पे मिल जाएगी, आप जो भी लेना चाहते हैं, राइट। चलिए, this is all about the important updates. ये सारे अपडेट्स देने के बाद अब हम आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, that is aromaticity. I think आप में से हर स्टूडेंट को इसके बारे में आइडिया होगा कि Aromaticity क्या होता है। यस और नो, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है। देखो Aromaticity में दो तीन चीजों का ध्यान रखा करो तो क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। तो सबसे पहले हम कहते हैं कि एरोमेटिक कंपाउंड्स कौन से होंगे या Aromaticity क्या होगा। तो प्लेनर साइक्लिक कंजुगेटेड सिस्टम जो कि हक्कल रूल को फॉलो करे, यानी कि four n plus two pi electrons हो, उसको हम एरोमेटिक कंपाउंड कहते हैं, ठीक है। अगर आप पिछले पीवाईक्यूज मैं आपको आज बताऊंगी, एग्जाम वाला जो आपका क्वेश्चन आया था प्लस जो लास्ट एग्जाम में आया था, एक बेसिक कॉन्सेप्ट को लेकर ही आपका CSIR NET में क्वेश्चन आ रहा है, तो अगर आप उस चीज को पकड़ लोगे कभी एग्जाम में गलती नहीं होगी। अब यहाँ पर एक एक चीज को हम देख लेते हैं। साइक्लिक का मतलब कंपाउंड हमारा साइक्लिक फॉर्म में होना चाहिए, रिंग फॉर्म में होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि double single double single double, ऐसे ओपन चेन स्ट्रक्चर नहीं होना चाहिए। तो एरोमेटिक कंपाउंड होने के लिए सबसे पहली प्राइम कंडीशन क्या है कि कंपाउंड हमारा साइक्लिक होना चाहिए, कंप्लीट साइकिल के फॉर्म में होना चाहिए। सेकेंड कंडीशन रहेगी कंपाउंड शुड बी प्लेनर, यानी कि वो एक प्लेन में होगा। और प्लेन में कब होगा, जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, जब एटम्स का हाइब्रिडाइजेशन कौन सा होगा। जितने जने लाइव देख रहे हैं मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए कि अगर प्लेनर आपको ज्योमेट्री चाहिए तो एटम्स का हाइब्रिडाइजेशन क्या होना चाहिए। जैस्मिन, मौनी, ज्योति, फ्रैंकलिन, जेलू, जल्दी से बताओ। दीपाली, यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन स्टेट क्या होगी? वेरी गुड, वेरी गुड जो मोनी, सबसे पहले रिप्लाई आपका आया sp2 हाइब्रिडाइजेशन स्टेट होनी चाहिए। Yes, very good Jasmine, Franklin, हाँ जी, ज्योति, शिरीषा, प्रिया, दीपाली, सबका आंसर सही है। कोमल सही, बिल्कुल। जय श्री कृष्णा, आशुतोष, हाँ जी बिल्कुल सबका आंसर सही है। अगर हम बात कर रहे हैं कि प्लेनर स्ट्रक्चर होना चाहिए तो इसका मतलब एक रिंग बनाने वाले जितने भी एटम्स हैं वो सारे के सारे sp2 हाइब्रिडाइज स्टेट में होने चाहिए। थर्ड कंडीशन हम कहते हैं सिस्टम कंजुगेटेड होता है। ये वो पॉइंट है जहां पे आप लोग गलती कर देते हो कंजुगेशन निकालने में, ठीक है। देखो कंजुगेशन का मतलब होता है C C double bond single bond C C double bond, यानी कि डबल सिंगल डबल, इसको तो आप कंजुगेशन मानते हो। मगर कंजुगेशन का मतलब सिर्फ ये नहीं है, कंजुगेशन का मतलब डबल सिंगल पॉजिटिव चार्ज, ये भी कंजुगेशन है। डबल सिंगल नेगेटिव चार्ज, ये भी कंजुगेशन है। डबल सिंगल लोन पेयर, ये भी कंजुगेशन है। इवन आप एग्जांपल्स देखोगे आपको बीच में बोरोन दिखेगा, बोरोन अपना एम्प्टी ऑर्बिटल प्रोवाइड कराता है कंजुगेशन के लिए, तो डबल सिंगल फिर बोरोन का एम्प्टी ऑर्बिटल आएगा, वो भी कंजुगेशन का पार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो मेन चीज आप ये चीज समझो कि कंजुगेशन किसको कहते हैं, यानी कि कोई दो स्पीशीज, चाहे वो डबल बॉन्ड हो, चाहे डबल पॉजिटिव हो, चाहे डबल नेगेटिव हो, उनके बीच में एक सिंगल बॉन्ड आ जाएगा, वो कंजुगेशन कहते हैं। कंजुगेशन का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन्स का डीलोकलाइजेशन होना चाहिए। इस पूरे सिस्टम में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ऐसा नहीं होगा कि वो लोकलाइज्ड हैं, दो कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड फिक्स रहे, वो कंडीशन नहीं होनी चाहिए Aromaticity में। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का कंप्लीट डीलोकलाइजेशन होना चाहिए।
उसको हम कंजुगेशन सिस्टम कहेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो आपको क्या करना है, system should be cyclic, planar, conjugated, यानी कि एक रिंग के फॉर्म में हो, सारे एटम sp2 hybridised हो और कंजुगेशन हो, और ऐसा सिस्टम हकल रूल को फॉलो करे। हकल रूल को फॉलो करने का मतलब four n plus two pi electrons हो, जहां पे एन की वैल्यू 0, 1, 2, 3, ठीक है। अब आपको हर बार निकालने की जरूरत नहीं है, आप एक दो एक बार निकाल के देख लो, आपको वैसे ही याद हो जाएगा। अगर n की वैल्यू 0 है तो पाई इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाएंगे, 4 इंटू जीरो प्लस टू, यानी कि सबसे छोटा पाई जो एरोमेटिक सिस्टम होगा वो 2 पाई इलेक्ट्रॉन्स का होगा, ठीक है। n की वैल्यू हमने 1 रखी तो 4 इंटू वन प्लस टू कितना हो जाएगा, 6 पाई इलेक्ट्रॉन, यानी कि 2 पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम, 6 पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम, ये एरोमेटिक सिस्टम है। ऐसे ही n की वैल्यू 2, n की वैल्यू 3, सो ऑन आप लोग निकाल के ऐसे 4-5 तक याद कर लो, ठीक है। बार बार एग्जाम में निकालने की जरूरत नहीं रहती। तो ऐसे 2 पाई का, 6 पाई का, 10 पाई का, 3 इंटू टू प्लस टू, तो 3 टू का क्या हो जाएगा, हाँ जी यहाँ पे 4 पाई है ना, sorry 4 into three twelve equals to 14 pi electron, ठीक है। तो 4 पाई है ना, 4 पाई कितना, इधर n की वैल्यू हमने क्या रख दी, 3, ठीक है, 4 एन प्लस टू है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 14। तो it means 2 pi electron का सिस्टम, 6 पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम, 10 पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम, 14 पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम, ये सारे सिस्टम कैसे होंगे, एरोमेटिक होंगे। तो आपको सबसे पहले तो पाई इलेक्ट्रॉन की संख्या निकाल देनी है सिस्टम में, उसके बाद कंजुगेशन चेक कर लिया करो कि प्लेनर साइक्लिक तो आपको दिख ही रहा है। सबसे पहले फटाफट एग्जाम में आप पाई इलेक्ट्रॉन निकाला करो। पाई इलेक्ट्रॉन में हमेशा एक चीज का ध्यान रखना स्टूडेंट्स, यदि हेटेरो एटम आपको रिंग में दिया है और उसके ऊपर कोई पॉजिटिव चार्ज नहीं है तो वो अपना लोन पेयर देगा, ठीक है। ये वो सेकंड पॉइंट है जिसको आपको एरोमेटिक कैरेक्टर निकालते हुए ध्यान रखना है। अब जितने भी एरोमेटिक कंपाउंड्स होते हैं उनको हम दो क्लासेस में डिवाइड कर सकते हैं, एक बेंजेनॉइड होता है, एक नॉन बेंजेनॉइड। बेंजेनॉइड का नाम से ही पता चल रहा है कि ये वो कंपाउंड्स हो गए जिनमें एटलीस्ट कोई बेंजीन रिंग प्रेजेंट होगी। जैसे हम कह रहे हैं नेफ्थलीन है हमारे पास, एंथ्रासिन है, तो एटलीस्ट एक कम से कम बेंजीन रिंग टाइप स्ट्रक्चर अगर प्रेजेंट होगा। बेंजीन रिंग का मतलब यहाँ पे साइक्लिक स्ट्रक्चर होगा, 6 कार्बन एटम है, sp2 hybridise state में है, 3 पाई बॉन्ड कंजुगेशन में होगा। तो ये जो स्ट्रक्चर है इतना इतना, ये क्या कहलाएगा, बेंजीन, ठीक है। अगर ऐसा न्यूक्लियाई आपके कंपाउंड के अंदर है, वो एरोमेटिक कंपाउंड है, तो वो सारे कंपाउंड्स किस क्लास के अंदर आ जाएंगे, बेंजीनॉइड कंपाउंड्स में।
सेकेंड क्लास एरोमेटिक कंपाउंड्स की होती है नॉन Benzenoid कंपाउंड्स। ये वो कंपाउंड्स होते हैं जिनके अंदर बेंजीन न्यूक्लियाई नहीं होता, कोई और रिंग सिस्टम होगा, मगर होगा वही, वहां पे भी पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम होगा, कंजुगेशन होगा, sp2 hybridization state होगी, मगर बेंजीन न्यूक्लियाई नहीं होगा, राइट। तो वो सारे के सारे क्या कहलाएंगे, नॉन बेंजेनॉइड। किसी भी स्टूडेंट को यहाँ तक कोई भी दिक्कत? ठीक है, चलिए एंटी एरोमेटिक की बात अगर हम करें तो सब कुछ सेम होता है, मगर पाई इलेक्ट्रॉन्स की संख्या चेंज हो जाती है। तो planar system, cyclic system, conjugated system. Instead of four n plus two अब वो कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, फोर एन इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, मगर एन की वैल्यू यहाँ पे जीरो से स्टार्ट नहीं होगी, one two three so on रहेगी। एन की वैल्यू यहाँ पे क्या रहेगी, one two three so on, इस तरह से रहेगी। ठीक है, चलिए ठीक है, any doubt to anyone, any doubt to anyone? ठीक है, अब मुझे आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ कि नॉन एरोमेटिक सिस्टम क्या होता है। नॉन एरोमेटिक सिस्टम क्या होता है? आपने एरोमेटिक देखा, एंटी एरोमेटिक देखा, नॉन एरोमेटिक क्या होगा? अब देखो जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ, हमने कंडीशंस क्या बताई हैं, प्लेनर, साइक्लिक, कंजुगेटेड, जो कि हकल रूल को फॉलो करे। फोर एन प्लस टू के अगर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है तो एरोमेटिक हो गया, और फोर एन का सिस्टम है तो हम कहेंगे वो एंटी एरोमेटिक हो गया। क्लियर है ये चीज? नॉन एरोमेटिक सिस्टम्स वो होते हैं जो कि ये जो कंडीशंस हमने सारी लिखी हैं Aromaticity या एंटी Aromaticity की, इनमें से एक या एक से ज्यादा शर्त को वायलेट करते हैं, यानी कि वो उसको नहीं माने। या तो आपका सिस्टम साइक्लिक नहीं होगा, या आपका सिस्टम प्लेनर नहीं होगा, या हो सकता है उसके अंदर कंजुगेशन नहीं हो, या number of pi electrons four n या फोर एन प्लस टू दोनों में से कोई नहीं हो, तो वो सारे सिस्टम किसके अंडर आ जाएंगे, non aromatic. One of the rule does not obey, which does not, हाँ जी, एरोमेटिक भी नहीं होगा वो, एंटी एरोमेटिक भी नहीं होगा दीपाली, ठीक है, तो वो नॉन एरोमेटिक हो जाएगा। तो ऐसे कंपाउंड्स जिनको आप इन दोनों क्लासेस में फिट नहीं कर सकते वो सारे नॉन एरोमेटिक कैटेगरी में आ जाएंगे, राइट। अब यहाँ पर देखिए आपको एक बहुत कॉमन क्वेश्चन कई बार देखने को मिलता है, जैसे अगर आपके पास सपोज ये वाला कंपाउंड दिया है, थ्री मेंबर्ड रिंग है, यहाँ पे आपके पास डबल बॉन्ड लगा हुआ है, साइक्लोप्रोपीन है, ठीक है।
अब यहाँ पर आपसे कई बार पूछते हैं कि इस कंपाउंड की टेंडेंसी जो है वो प्रोटॉन डोनेशन की होगी या हाइड्राइड डोनेशन की होगी। तो देखो यहाँ पर दो हाइड्रोजन्स डेफिनेटली लगे हुए हैं। तो यदि आपसे एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर हमने इसमें से देखो प्रोटॉन निकाल दिया, H प्लस निकाल दिया, तो सिस्टम कैसा बनेगा, कुछ इस तरह से यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ गया H प्लस निकालने पे। सेकंड, अगर मैं इसमें से हाइड्राइड निकाल दूं, यानी कि H अपने बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स को लेकर निकल जाएगा, तो यहाँ पे सिस्टम में चार्ज क्या आ जाएगा, पॉजिटिव। अब आप खुद बता सकते हो इस सिस्टम में प्रोटॉन का निकलना ये प्रेफरेंशियल होगा या हाइड्राइड का निकलना। जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ दोनों में से क्या प्रेफरेंशियल है। प्रोटॉन डोनेशन, साक्षी, प्रोटॉन को तो डोनेट करके यहाँ पे देखो ना ये एंटी एरोमेटिक सिस्टम बन गया, two double bond single bond, lone pair single bond double, planar है, साइक्लिक है, कंजुगेटेड है, फोर इलेक्ट्रॉन्स को रख रहा है, तो सिस्टम एंटी एरोमेटिक हो गया। मगर जब हमने हाइड्राइड को निकाला, यहाँ पर हमने हाइड्राइड निकाला, हाइड्राइड एब्स्ट्रैक्शन करा, तो हाइड्राइड एब्स्ट्रैक्शन से सिस्टम बन गया aromatic, double bond single bond positive charge single bond double bond, complete conjugation है। तो हाइड्राइड एब्स्ट्रैक्शन यहाँ पे प्रेफरेंशियल होगा, प्रेफरेंशियल होगा, ठीक है। एक तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से बहुत बार पूछते हैं कि एसिडिक नेचर किसका ज्यादा होगा, इट मीन्स वो प्रोटॉन क्या निकाल रहा है। तो हमेशा स्टेबिलिटी पे जाया करो, स्टेबिलिटी में एरोमेटिक कैरेक्टर सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि ये देखो हाइड्राइड निकलने के बाद या प्रोटॉन निकलने के बाद कहीं हमारा सिस्टम एरोमेटिक तो नहीं बन रहा, और यदि वो एंटी एरोमेटिक बन रहा है तो इट मीन्स वो प्रोसेस प्रेफरेंशियल नहीं होगा, कभी भी कंपाउंड अपने आप को अनस्टेबल नहीं करना चाहेगा, ठीक है। गुड मॉर्निंग आशीष, ठीक है। अब यहाँ पर इसी तरह से आपके पास इस सिस्टम में पूछा जाए साइक्लोपेंटाडाइन में सेम वही काम मैं कह रही हूँ, एक आपने प्रोटॉन निकाल दिया, सेकंड आपने कंडीशन में हाइड्राइड निकाल दिया, प्रोटॉन निकाला तो H प्लस निकाल दिया, तो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स को यहीं पर छोड़ गए, तो आपके पास क्या कंडीशन हो गई इस तरह से, ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड और यहाँ पे ये नेगेटिव चार्ज, ठीक है। इसी तरह से आप सेकंड वाले में देख सकते हो, अगर आपने हाइड्राइड निकाल दिया इट मीन्स हाइड्रोजन अपने बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को लेकर निकल गया, तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, ये कंडीशन। तो हाँ जी, अब यहाँ पर बताओ कौन सा फेवर्ड हो जाएगा, प्रोटॉन का निकलने से सिस्टम बन गया aromatic, two four six, total electrons कितने हो गए सिक्स, मगर यहाँ पे हाइड्राइड के निकलने से सिस्टम बन गया एंटी एरोमेटिक।
एनी डाउट? ठीक है, तो ये फर्स्ट एक तरह से बेसिक क्वेश्चन है जो आपसे Aromaticity में एसिडिक नेचर को, पीएच को लेते हुए पूछा जा सकता है। ठीक है, कि जिसका एसिडिक नेचर ज्यादा होगा डेफिनेटली उसकी पीएच कम होगी। तो हो सकता है आपसे पीएच की वैल्यू पूछ ले, हो सकता है आपसे पीकेए की वैल्यू पूछ ले, हो सकता है आपसे केए की वैल्यू पूछ ले, एसिडिक नेचर पूछ ले, हाइड्राइड एब्स्ट्रैक्शन पूछ ले, लैंग्वेज ऑफ क्वेश्चन कुछ भी हो सकती है। कॉन्सेप्ट यही रहेगा कि आपको प्रोटॉन को निकाल के या हाइड्राइड को निकाल के बनने वाले सिस्टम को Aromaticity उसकी चेक करनी है। ठीक है, हाँ जी, removal of proton will be preferred क्योंकि सिस्टम बन गया यहाँ पे एरोमेटिक। क्लियर है? तो लैंग्वेज को समझने की कोशिश करना, सिस्टम आपका एरोमेटिक है या नहीं है, क्वेश्चन वहीं आके आपका ड्रॉप होगा। ठीक है, बेंजीन आपको पता है sp2 हाइब्रिडाइज सभी कार्बन, तो double single double single double single, six pi electron का सिस्टम, सिंपल सिंपल ये आपका एरोमेटिक हो गया। ठीक है, अब स्टार पॉइंट इस पे क्वेश्चन आ सकता है, साइक्लो ऑक्टा टेट्राईन। साइक्लो ऑक्टा टेट्राईन एग्जामिनर आपको इस कंडीशन में देगा, हमेशा ध्यान रखना, एग्जामिनर आपको इस फॉर्म में देगा साइक्लो ऑक्टा टेट्राईन। अब आपको इसकी Aromaticity बतानी है, तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ cyclo octatetraene acidity how to check. अभी बता रही हूँ शिरीषा, पहले साइक्लो ऑक्टा टेट्राईन किस तरह का कंपाउंड है जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो। जल्दी से जल्दी सब जने फटाफट से कमेंट सेक्शन में मुझे रिप्लाई करें कि नॉन एरोमेटिक। मोनी का रिप्लाई सबसे पहले आया है, anti aromatic, anti aromatic, anti aromatic. Anyone else? Ashutosh का नॉन एरोमेटिक, हरिप्रिया का anti, non, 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 anti. चलिए देखिए, आई थिंक जितने स्टूडेंट्स जिन्होंने एंटी एरोमेटिक रिप्लाई दिया है वो फर्स्ट टाइम Aromaticity को डिटेल में पढ़ रहे हैं, बाकियों ने सेशन ले रखे हैं। ठीक है, वेरी गुड आशीष, आपने रीजन भी दे दिया। आपको एग्जामिनर साइक्लो ऑक्टा टेट्राइन ऐसे देंगे। ठीक है, देखने से लग रहा है double single double single double single double single, eight pi electron का सिस्टम है, यानी कि फोर एन सिस्टम में ये लाई कर गया। एन की वैल्यू टू करी हमने तो four into two equals to eight. ठीक है, मगर ये सिस्टम स्टूडेंट्स नॉन एरोमेटिक है।
ठीक है, इसका रीजन क्या है? इसका एक्चुअल स्ट्रक्चर ये वाला होता है, it is a tub shape structure, तो इसमें प्लेनैरिटी नहीं होती, ये एक टब की तरह स्ट्रक्चर है। तो प्लेनैरिटी रिमूव होने के कारण, नॉन प्लेनर होने के कारण आपकी ये कंडीशन वायलेट हो गई, इसलिए सिस्टम आठ पाई इलेक्ट्रॉन को रख रहा है, कंजुगेटेड है, मगर फिर भी वो एरोमेटिक या एंटी एरोमेटिक कुछ भी नहीं हो सकता, वो नॉन एरोमेटिक होगा। ठीक है, तो जितने स्टूडेंट्स यहाँ पे अभी I think नए जुड़े हुए हैं, इस एग्जाम्पल को आप लोगों को बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। साइक्लो ऑक्टाटेट्राइन नॉन एरोमेटिक सिस्टम है क्योंकि ये नॉन प्लेनर है, इसकी स्ट्रक्चर टब शेप होती है। ठीक है, सेकेंड एग्जाम्पल जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके CSIR NET के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, वो आपका टेन पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम है। तो अगर यहाँ पे double single double single double single double single double single आपको ये सिस्टम दिया हुआ है, तो ये साइक्लोडेकापेंटाइन क्या होगा? अगर आप इसका भी अब बता दो जल्दी से, ये सिस्टम कैसा होगा? आप देख लो two four six eight ten, right. आप क्या कहोगे, फोर एन प्लस टू किसके बराबर आ गया, ten. Four n equals to eight, n equals to two, it means planar cyclic conjugated system जिसमें four n plus two pi electron की कंडीशन फुलफिल हो रही है, तो सिस्टम यहाँ पे क्या होना चाहिए, एरोमेटिक, राइट। मगर अगेन ये सिस्टम नॉन एरोमेटिक है क्योंकि ये कंपाउंड नॉट प्लेनर है। ठीक है, अब प्लेनर क्यों नहीं है, क्योंकि आप देख सकते हो ये जो अंदर वाले दो हाइड्रोजन्स हैं ये एक दूसरे से लगातार रिपेल करते हैं, तो इन दोनों के रिपल्शन के कारण इसको कहते हैं इंटरनल हाइड्रोजन रिपल्शन। इन दोनों के रिपल्शन के कारण कंपाउंड की प्लेनैरिटी डिस्टर्ब हो जाती है, वो सिस्टम प्लेनर नहीं रह पाता। जब प्लेनर नहीं रह पाएगा तो वो नॉन एरोमेटिक हो जाएगा। क्लियर है? अब आपके पास जो क्वेश्चन आएगा CSIR NET में वो ये आएगा, आपको दो या तीन क्वेश्चंस दिए हुए होंगे चॉइसेस और उनमें से एरोमेटिक बताना होगा। तो डेफिनेटली एक ऐसा एग्जाम्पल होगा तो आप कहोगे ये एरोमेटिक नहीं है। मगर अब इन दोनों हाइड्रोजन्स को यदि हम किसी भी तरीके से हटा दें, ठीक है, तो इन दोनों के बीच का रिपल्शन हट जाएगा, रिपल्शन हटते ही ये कंपाउंड प्लेनर बन जाएगा। तो अब ये रिपल्शन कम करने के लिए, हाइड्रोजन को रिमूव करने के लिए सबसे पहला जो तरीका होता है, यहाँ पर बॉन्ड बना दो। बॉन्ड बनाते ही, हाँ जी, दोनों के बीच में रिपल्शन होगा ना, रिपल्शन से प्लेनैरिटी खत्म होती है। तो बॉन्ड बनाते ही ये नेफ्थलीन बन गया। तो जब बॉन्ड बन गया, यहाँ पे हाइड्रोजन हट गए, ये नेफ्थलीन जो है कंप्लीट प्लेनर मॉलिक्यूल बन जाता है। प्लेनर बनते ही टेन पाई इलेक्ट्रॉन का system cyclic planar conjugated aromatic बन गया।
दूसरा तरीका जो होगा वो आप एग्जाम में देखना, आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा कि इन दोनों के बीच में कोई हेटेरो एटम लगा देंगे, ठीक है। हेटेरो एटम लगाते ही ये दोनों हाइड्रोजन्स हट गए, हाइड्रोजन्स हटते ही ये कंपाउंड प्लेनर हो जाएगा। तो सेकंड आपको जो चॉइस मिलेगी वो एग्जाम में ऐसी मिलेगी कि यहाँ कोई हेटेरो एटम लगा हुआ होगा इन दोनों कार्बन्स के बीच में, बॉन्ड नहीं होगा, कोई एटम होगा, ठीक है। थर्ड जो पॉसिबिलिटी आपको एग्जाम में देखने को मिलेगी वो ये मिलेगी कि इन दोनों को आप सी एच टू ग्रुप से जोड़ दो, बाइंड कर दो। जैसे ही आपने सी एच टू से जोड़ा, ये जो कार्बन है ये प्लेन से ऊपर रहेगा और 10 पाई इलेक्ट्रॉन्स का कंप्लीट डीलोकलाइजेशन प्लेन में चलता रहेगा। तो जब ये 10 पाई इलेक्ट्रॉन्स का कंप्लीट डीलोकलाइजेशन चलेगा तो ये सिस्टम नीचे क्या हो जाएगा, प्लेनैरिटी आ जाएगी और ये एरोमेटिक बन जाएगा। तो जब भी आपको चॉइसेस मिलेंगी, अगर ये ओपन है, अगर यहाँ से ये सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है, ये 10 इलेक्ट्रॉन वाला, यहाँ पे ये ओपन है, इट मीन्स कोई बॉन्ड नहीं है, तो डेफिनेटली हो सकता है वो आपको हाइड्रोजन ना भी दिखाए। एग्जामिनर ये भी कर सकते हैं कि आपको वो हाइड्रोजन नहीं दिखाएंगे, बट आपको ये मान के चलना है कि अगर ये ओपन है तो डेफिनेटली यहाँ पे एक एक हाइड्रोजन है और एक एक हाइड्रोजन है तो उनके बीच में रिपल्शन भी होगा। तो इंटरनल हाइड्रोजन रिपल्शन के कारण ये सिस्टम तो नॉन एरोमेटिक हो जाएगा। अब इसको चाहे बॉन्ड से जोड़ो, चाहे सी एच टू से जोड़ो, चाहे किसी हेटेरो एटम से जोड़ो, तीनों ही कंडीशन में सिस्टम कन्वर्ट हो जाता है एरोमेटिक में, क्योंकि हाइड्रोजन्स हट चुके हैं। कोई डाउट किसी को यहाँ तक? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ। देखिए फिक्स्ड क्वेश्चन है यहाँ पर, Aromaticity का पैटर्न कोई बहुत ज्यादा नहीं हिलता एग्जाम में, तो आप ये सोच लो कि आप अपने एक से दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पक्के कर रहे हो अगर आपको ये टॉपिक ढंग से समझ में आ गया तो। क्लियर है सबको? चलिए अब आपका ये क्वेश्चन अभी जो सेवेंथ को एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन आया था। According to the Huckel rule दो डिफरेंट कंपाउंड्स आपको दिए थे, एक एम और एक दिया था एन, और आपसे रीजन पूछा था कि इन दोनों में से कौन एरोमेटिक है, कौन सा एंटी एरोमेटिक है। जल्दी से मुझे इसका आंसर बताओ, आप लोगों ने क्या दिया है। सेकेंड, हाँ जी, अब देखो यहाँ पर वही कॉन्सेप्ट आ गया, इस क्वेश्चन में सब कुछ चीजें कवर हो रही हैं। मैंने आपको कहा था कि यदि कहीं पर भी हेटेरो एटम आपको दिख रहा है, जैसे सल्फर है या ऑक्सीजन है या नाइट्रोजन है, तो वो अपना लोन पेयर दे सकता है आपके Aromaticity के लिए, ठीक है। और अगर कहीं पर बोरोन यूज हो जाता है तो बोरोन अपना एम्प्टी ऑर्बिटल प्रोवाइड कराता है, एम्प्टी ऑर्बिटल प्रोवाइड कराएगा डीलोकलाइजेशन के लिए, डीलोकलाइजेशन के लिए।
ठीक है, ये एम्प्टी ऑर्बिटल प्रोवाइड होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पर सबसे पहले मैंने आपको क्या कहा है कि आप देखा करो कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो दो इलेक्ट्रॉन इसके, नाइट्रोजन ने दो इलेक्ट्रॉन दिए, फोर सिक्स एट टेन, तो सिस्टम हमारा four n plus two equals to आपके कितना आ गया टेन। फोर एन किसके बराबर आ गया एट, एन किसके बराबर आ गया टू, यानी कि ये हकल रूल तो फॉलो कर रहा है, सिस्टम प्लेनर है, सभी sp2 हाइब्रिडाइज्ड कंडीशन में आप देख सकते हो वैलेंसी नाइट्रोजन और बोरोन की भी, मगर बोरोन के पास यहाँ पे एम्प्टी ऑर्बिटल भी है। तो double single lone pair, single double single double single empty orbital, single double single double. ठीक है, तो कंप्लीट डीलोकलाइजेशन हो गया, कंप्लीट डीलोकलाइजेशन हो गया, टेन पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम हो गया, सभी एटम sp2 हाइब्रिडाइज स्टेट में है, तो इट मींस ये कंपाउंड हमारा एरोमेटिक हो जाएगा। ठीक है, अभी यहाँ पर सेकेंड आप चॉइस को देखिए, अब यहाँ पे अगेन बोरोन ने अपना एम्प्टी ऑर्बिटल दिया, तो double single double single double single, यहाँ पे एम्प्टी सिंगल डबल हो गया डीलोकलाइजेशन, सारे इलेक्ट्रॉन्स पूरे जो मॉलिक्यूल है उस पर मूव करेंगे। सिस्टम कैसा हो गया, four n plus two equals to six pi electron का, four n equals to four, n equals to one, यानी कि ये भी इंटीग्रल वैल्यू आ गई जीरो वन टू थ्री में, तो ये सिस्टम भी हमारा कैसा हो जाएगा, एरोमेटिक। क्लियर है? ठीक है, अब आपका लास्ट जो सितंबर में CSIR NET हुआ था उसमें ये वाला क्वेश्चन आया था। ठीक है, देख लो वही कॉन्सेप्ट है, नाइट्रोजन के ऊपर चार्ज पॉजिटिव है, यहाँ पे ये हेटेरो एटम है, यहाँ पे कंप्लीट कंजुगेशन है। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे, इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए। ठीक है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कंसेप्ट वही का वही है, वही नाइट्रोजन पे क्या कंडीशन होगी, सल्फर अगर हेटेरो एटम है तो क्या होगा। ठीक है, इसका जितने भी जने लाइव देख रहे हैं सब जने इसका आंसर कमेंट सेक्शन में देंगे, राइट। और सेशन खत्म होने के बाद अभी दोगे वो कमेंट्स नहीं रिफ्लेक्ट होंगे। ठीक है, तो जिस स्टूडेंट ने भी अभी तक हमारा जो व्हाट्सएप ग्रुप है और टेलीग्राम चैनल है उसको नहीं ज्वाइन किया है तो जल्दी से आप लोग ज्वाइन कर लो, सेशन के डिस्क्रिप्शन में आपको उनके लिंक्स मिल जाएंगे। ठीक है, हाँ कमेंट सेक्शन में मैंने यही कहा है ना, कमेंट सेक्शन में बोल दो। ठीक है, ठीक है, कोई भी अगर आपको क्वेरी है तो nine six five double zero five two nine zero four पे आप लोग मुझे, हाँ जी, यहाँ पे आप लोग कॉल कर सकते हैं, आपको इस पे नंबर पे आपकी हर क्वेरी का सोल्यूशन मिल जाएगा। ठीक है, ए बी ए बी, हाँ, लास्ट वाले का सेशन खत्म होने के बाद आप कमेंट सेक्शन में स्टूडेंट्स आंसर पोस्ट करना, ठीक है। ठीक है, चलिए ये कुछ सेशंस अब वाईटी पे देखो रेगुलर आपके कॉन्सेप्ट वाले चलेंगे, एप्लीकेशन पे भी चलेंगे, बट मैं जैसे पहले भी आपको कहती थी अगेन कह रही हूँ क्योंकि अगेन बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे साथ अब फिर से नए जुड़ रहे हैं। आप लोगों की चॉइस का कोई भी टॉपिक हो जो कि आपको लगता है कि नहीं हमें इसमें प्रॉब्लम आती है या इसके क्वेश्चन हम नहीं कर पा रहे, आप लोग कमेंट सेक्शन में वो वाले टॉपिक ज़रूर मेंशन करो ताकि हम लोग उसको अपकमिंग सेशंस में इंक्लूड कर सके, ठीक है। दीपांजलि, जो क्लास का शेड्यूल रहता है ना, वो मेरी क्लास होती है Tuesday, Thursday and Saturday. YT पे मेरा टाइम रहेगा सुबह ग्यारह बजे, ठीक है, और बाकी के ऑल्टरनेट डे लेखांशु मैम का हो जाएगा, बट ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे मेरी क्लास रहेगी। ऐसे ही वेडनेसडे और फ्राइडे मेरी क्लास होती है एप्लीकेशन पे। एप्लीकेशन का टाइम स्टूडेंट्स चेंज हो गया है, अब बारह बजे का हो गया है दिन में, ठीक है। तो आप लोग वहां पे कनेक्ट बारह बजे के हिसाब से करना। वाईटी आपका ग्यारह बजे रहेगा, एप्लीकेशन वेडनेसडे फ्राइडे को होगी, वाईटी ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे को होगी, ठीक है। हाँ, आप मुझे कमेंट सेक्शन में स्टूडेंट्स बता देना, ठीक है। चलिए, अब जितने स्टूडेंट्स जिन्होंने अभी ये सेवेंथ को एग्जाम दिया था, देखो रेस्ट का टाइम अब हो गया खत्म, आप लोगों ने ब्रेक ले लिया है, अब वापस से एक नई एनर्जी नए जोश के साथ पूरा एग्जाम में जुट जाओ, ताकि अब ये हमें कोई एक्सक्यूज नहीं देना पड़े दिसंबर के लिए कि अब आपके पास पूरा एम्पल टाइम है। ये एक इतना परफेक्ट टाइम है कि कोई फ्रेशर भी अभी तैयारी शुरू करेगा ना तो वो हंड्रेड परसेंट jrf निकाल सकता है, मगर वो कंसिस्टेंटली तैयारी करे। और आप लोग तो कुछ स्टूडेंट्स तैयारी करते हुए आपको दो महीने तीन महीने का टाइम हो चुका है, तो आपके लिए तो एक तरह से हंड्रेड परसेंट श्योरिटी वाला काम है। तो बस आप कंसिस्टेंटली लगे रहो, ब्रेक मत लेना, ये मत सोचना कि नहीं अभी तैयारी की है पंद्रह बीस दिन का और ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक को छोड़ो, अब वापस से तैयारी में लग जाओ, ठीक है। मैम इन हकल रोड आशीष देखो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अगर हकल रूल की बात करें ना तो फोर एन, मैं पेन का कलर एक मिनट चेंज करती हूँ, देखो फोर एन प्लस टू, ठीक है, एन की वैल्यू यहाँ मैंने कहा जीरो वन टू, तो सबसे छोटी वैल्यू जीरो रखूंगी ना तो फोर इंटू जीरो प्लस टू, तो टू पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम आ जाता है एरोमेटिक में। एंटी एरोमेटिक में हम कहते हैं फोर एन का सिस्टम। अगर मैंने एन की वैल्यू यहाँ पे एन सबसे छोटा जीरो रखा तो जीरो पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम हो जाएगा ना, तो फिर आपका कोई इलेक्ट्रॉन्स ही नहीं होंगे उसमें, ठीक है। तो दिस इज द रीजन कि वहां पे आपको कम से कम एन की वैल्यू वन रखनी पड़ती है ताकि four into one four pi electron का सिस्टम बने, नहीं तो जीरो पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम है फिर आप एरोमेटिक कैसे निकालोगे ना, डीलोकलाइजेशन ही नहीं होगा, इलेक्ट्रॉन्स ही नहीं होंगे।
ठीक है। ब्रिजपाल कह रहे हैं रिजल्ट, प्रीति कह रही है रिजल्ट आ जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं है, सब कुछ थोड़े दिनों में वाइंड अप हो जाएगा। बट आप लोगों की आंसर रिस्पॉन्स शीट आ चुकी है, आपको ये पता चल गया है कि आप किस लेवल में हो, ठीक है। तो जो लोग एक तरह से क्लियर कट सिलेक्शन के साइड में हैं वो अपने आगे के प्लान्स देखो कि अब आपको कहाँ पीएचडी करनी है या कहीं जॉब करनी है। और जो लोग मार्जिन पे रह रहे हैं या थोड़ा ज़्यादा नंबर से भी रह रहे हैं तो अब उस चीज़ को छोड़ दो कि इस एग्जाम में हमारा नहीं हुआ, ये सिली मिस्टेक हो गई या हमारा सिलेबस किसी कारण से नहीं डेवलप हुआ हुआ था। लीव द एक्सक्यूजेस, एक्सक्यूजेस को छोड़ दो, अब सीधा अपने टारगेट पे फोकस करो, आपको अगला एग्जाम निकालना है, बस एक ही चीज़ दिमाग में होनी चाहिए, ठीक है। ब्रिजपाल कह रहे हैं बीएड का पेपर है, बहुत प्रेशर है। ब्रिजपाल बीएड के लिए बिल्कुल भी प्रेशर ना लो, आराम से कूल माइंड से पेपर दो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। चलिए, कोई और क्वेरी, कोई और डाउट किसी को? आशीष आई थिंक आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। जीरो पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम नहीं हो सकता, इसलिए वहां एन की वैल्यू वन से शुरू करते हैं, ठीक है। हाँ जी, मैम की क्लास है, ले लीजिएगा मैम की। पेड बारह बजे है आज। चलिए, thank you so much everyone, take care, bye bye, have a nice day. और कमेंट सेक्शन में उस क्वेश्चन का आंसर भी ड्रॉप कर दीजिएगा और साथ के साथ ये भी बता देना आपको अपकमिंग क्लासेस में कौन सा टॉपिक पढ़ना है, ठीक है। Thank you so much.